Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही टेस्टी गोभी चॉप, हमेशा की तरह बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो दो फूल गोभी को मैंने छोटे-छोटे फूल में कट कर लिया है और इसे अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। मैंने डंठल के साथ लिया है, तो डंठल थोड़े हार्ड होते हैं तो इसे बीच-बीच से तीन चार कट लगा लेना है ताकि गोभी के साथ डंठल भी आसानी से कुक हो जाए। ये देखिए सभी डंठल में मैंने तीन चार कट लगाया है। अब पानी को मैंने उबलने के लिए रख दिया था। देखिए इसमें उबाल आ गए हैं तो वन पिंच मैंने इसमें हींग डाला है और आधा छोटा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर। अब इस मसालेदार पानी में गोभी को उबालना है। इससे क्या होगा कि गोभी में मसाले और नमक का जो फ्लेवर है वो अंदर तक जाएगा। तो ये देखिए फुल आंच पे मैंने इसे एक से डेढ़ मिनट उबाला है। अब गैस को बंद करके इसके पानी को ड्रेन कर लेना है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं उबालना है। अब दो कटोरी मैंने बेसन लिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच सूजी, आधा चम्मच नमक, वन फोर्थ स्पून मैंने अजवाइन लिया है, वन फोर्थ स्पून हल्दी पाउडर, आधा चम्मच से थोड़ा कम लाल मिर्च और आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा हरा धनिया और वन पिंच बेकिंग सोडा। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका गाढ़ा सा घोल तैयार करना। पानी एक ही बार में पूरा नहीं डालें, नहीं तो आपका घोल पतला हो सकता है। तो ये देखिए मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका घोल तैयार कर रही हूँ। ये देखिए एकदम गाढ़ा सा घोल बनकर तैयार है। तो इसमें मैंने सूजी डाला है, इसलिए पाँच से सात मिनट में इसे रखूँगी रेस्ट करने, ताकि सूजी अच्छी तरह से फूल जाए। उसके बाद फ्राई करना है। तो ये देखिए पाँच सात मिनट हो गए हैं। अब गोभी को उठाना है, बेसन में डीप करना है और सरसों तेल को मैंने गरम कर लिया है, उसमें मैं इसे डाल रही हूँ। आँच को मैंने मीडियम रखा है। आप चाहें तो इसे स्पून से भी फ्राई कर सकते हैं। मुझे हाथों से कंफर्ट लगता है तो मैं हाथ से ही इसे डाल रही हूँ। अब एक तरफ से देखिए ये फ्राई हो गए हैं, तो इन्हें फ्लिप करके दूसरे तरफ से भी पकाना है। कोई भी चीज़ अगर आप ऑयली बना रहे हैं तो मुझे लगता है मीडियम आंच पे वो बढ़िया बनता है, तो इसलिए आंच का बहुत ध्यान रखें। तो एक बैच देखिए मैंने निकाल लिया है, ये सेकंड बैच मैं डाल रही हूँ। तो इसी तरह से मैं सभी गोभी चॉप को फ्राई कर लूँगी। आजकल सर्दियों का मौसम है तो बाज़ार में बहुत ज़्यादा गोभी मिल रहे हैं। ये हेल्दी मौसम है तो जितना चाहें ऑयली चीज़ भी आप खाएं और ईज़िली डाइजेस्ट हो जाएगा।
तो ये लीजिए, हमारा सेकंड बैच भी रेडी है। तो बस इस सर्दी के मौसम में गर्मा गर्म गोभी चॉप को अपने मनपसंद सॉस के साथ इंजॉय करें। रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।